नमस्कार, NAGPUR_HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं नागपुर की विविध हलचल पर।
भगवान महावीर जन्म कल्याणक महोत्सव के अवसर पर श्री दिगंबर जैन युवक मंडल सैतवाल महिला शाखा द्वारा विविध कार्यक्रमों का आयोजन सिविल लाइन स्थित महिला व बाल विकास विभाग के प्रियदर्शनी सरकारी छात्रावास में किया गया। इस अवसर पर मंडल के अध्यक्ष विनय सावलकर, महावीर यूथ क्लब के सचिव प्रशांत मानेकर, सुवीर सागर विचार मंच के मनोज मांडवगड़े, महिला व बाल विकास विभाग की प्राचार्य उषा सटकर, अखिल दिगंबर जैन संस्था परतवाड़ा से दीपक सराफ, संध्या काले, महिला शाखा की उपाध्यक्षा भारती उबाले एवं अन्य मान्यवर उपस्थित थे। अतिथियों का स्वागत और सम्मान स्मिता महात्मे द्वारा किया गया। इस अवसर पर महिला शाखा द्वारा छात्रावास में लगने वाले सामग्रियों का वितरण किया गया एवं अल्पाहार और फलों का भी प्रबंध किया गया। भारती उबाले ने श्री दिगंबर जैन युवक मंडल सैतवाल महिला शाखा के कार्यों के बारे में सभी को अवगत कराया और छात्राओं को जैन धर्म के बारे में जानकारी दी। प्रशांत मानेकर ने अंबेडकर जयंती और महावीर जयंती की सभी को शुभकामनाएं दी और कहा कि डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर ने समाज उत्थान का कार्य किया। वह भगवान महावीर एवं बुद्ध का अहिंसा का मार्ग अपनाया। उसी तरह महिला शाखा के कार्यकर्तागण उन्हीं के दिखाए राह पर चलते हुए समाज उत्थान के कार्यों में अग्रसर है। कामठी के प्राचीन जैन मंदिर में महावीर जन्म कल्याणक महोत्सव उत्साह से मनाया गया। शोभा यात्रा कामठी नगर भ्रमण करते हुए जैन मंदिर परवारोली में भगवान महावीर स्वामी का अभिषेक एवं पूजन किया गया। इस अवसर पर शेषमल लोढ़ा, युगचंद छल्लानी, राजकुमार ठोलिया, सचिन उमाठे, स्वतंत्रता सेनानी रतन पहाड़ी, अनिल कुमार दानी, सुनील उमाठे, त्रिलोक छल्लानी, राकेश उमाठे आदि उपस्थित थे। श्री भारतवर्षीय दिगंबर जैन महासभा की ओर से राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सुमत लल्ला जैन ने शोभायात्रा में रथ पर विराजमान भगवान महावीर की आरती, श्रीफल पूजा अर्चना की एवं शोभायात्रा में उपस्थित सभी श्रद्धालुओं को जल, आइसक्रीम वितरण कर पुष्प वर्षा की। कार्यक्रम में प्रमुख अतिथि के तौर पर श्री जैन सेवा मंडल के अध्यक्ष दिलीप गांधी, अभय सहाकार, चंद्रनाथ भागवतकर, नरेश जैन आदि मान्यवर उपस्थित थे। कार्यक्रम को सफल बनाने में सुनील लल्ला, नीरज लल्ला, सुरेंद्र लल्ला, शशांक लल्ला, आनंद लल्ला, सुरेंद्र जैन, देवेंद्र बड़कुर, दिनेश जैन, राजू महाले, रमेश पांडे, विलास मताड़े, पराग गोखले, महिला मंडल राजेश्वरी जैन, सुनीता जैन, माया जैन, नीता जैन, सुधा जैन, राखी जैन, शांतला जैन आदि ने सहयोग दिया। समस्त जैन समाज की एकमात्र प्रतिनिधि संस्था श्री जैन सेवा मंडल के तत्वावधान में महिला समिति द्वारा श्री भगवान महावीर स्वामी के 2621वें जन्म कल्याणक महोत्सव के पावन पर्व पर महिला समूह नृत्य नाटिका स्पर्धा का आयोजन महिला समिति अध्यक्ष रजनी हेमंत जैन के संयोजन में संपन्न हुआ। इस स्पर्धा में महिलाओं के 11 ग्रुप ने हिस्सा लिया एवं अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन किया। इस अवसर पर प्रतियोगिता में प्रथम, द्वितीय व तृतीय स्थान प्राप्त विजेताओं एवं अन्य सहभागियों को पुरस्कार दिए गए।
सजग महिला मंडल तुलसी नगर ने प्रथम स्थान प्राप्त किया। श्री अखिल भारतीय जैन युवा महिला फेडरेशन नेहरू पुतला इतवारी ने द्वितीय स्थान प्राप्त किया। सृजन संस्कृति ग्रुप नागपुर ने तीसरा स्थान प्राप्त किया। सभी प्रतियोगी मंडल को पुरस्कार देकर सम्मानित किया गया। कार्यक्रम में प्रमुख अतिथि नरेश जैन, रिलायंस, विपिन मेहता अध्यक्ष श्री मुनि सुव्रत स्वामी जैन श्वेतांबर संघ, महिपाल सेठी, रजनीश जैन, दिलीप शांतिलाल जैन उपस्थित थे। जज का कार्य भाग्यश्री कोले एवं कादम्बरी बांगड़कर ने किया। कार्यक्रम का संचालन आदेश बरैया ने किया। कार्यक्रम का प्रास्ताविक भाषण प्रिया पोहरे ने दिया। महिला समिति के सराहनीय कार्य के लिए अध्यक्ष रजनी हेमंत जैन को स्मृति चिन्ह देकर गौरवांकित किया गया। अखिल भारतवर्षीय दिगंबर जैन महिला परिषद, श्री परवारपुरा दिगंबर जैन मंदिर ट्रस्ट एवं मंदिर नवनिर्माण आयोजन समिति द्वारा महावीर जन्म कल्याणक महोत्सव के उपलक्ष्य में एक भव्य नाटिका इतिहास के दो सूर्य हृदय परिवर्तन की अलौकिक कहानी का मंचन कविवर्य सुरेश भट्ट सभागृह में तारीख 17 अप्रैल दिन रविवार रात्रि आठ बजे से किया जा रहा है, जिसमें सभी कलाकार परिषद की सदस्याएं एवं उनके बच्चे उपस्थित होंगे। यह सत्य घटना दो राजाओं भरत और बाहुबली के जीवन की है, जिसका निर्देशन अभिनेता आदेश बरैया द्वारा किया जा रहा है। संगीत व गीत सुनील आगरकर द्वारा दिया जाएगा। नाटिका की प्रमुख सूत्रधार अंकिता जैन है। कलाकार में मुख्य भूमिका अनामिका, शिप्रा, प्रीति, सारिका, ज्योति, पूजा, स्वाति, सपना, निधि, पिंकी, अंशु है। बच्चों में स्वयं, शिवन, सिद्ध, आर्या आदि बालक बालिकाओं का भी समावेश है। मुख्य अतिथि के तौर पर सतीश पेंढारी, डॉक्टर मंजू जैन, डॉक्टर ऋचा जैन, निधि जैन, अनिल जैन, सोनिया जैन, निधि जैन और करण कोठारी ज्वेलर्स के संचालक उपस्थित होंगे। कार्यक्रम को सफल बनाने में ट्रस्ट के अध्यक्ष दिनेश जैन, मंत्री शीतल जैन, गोल्डी जैन, अभिनंदन जैन, श्रद्धा, दीपाली, शकुन जैन, सजन, रेखा आदि का पूर्ण सहयोग मिल रहा है। भोई समाज पंच कमेटी ने नंदकिशोर गौर की अध्यक्षता में भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की जयंती पर उनकी तस्वीर पर माल्यार्पण कर एवं कैंडल लगाकर उनका अभिवादन किया। कार्यक्रम में किशोर करतार, अनिल गौर, मोतीलाल गौर, राजेश गौर, राहुल गौर, गायत्री हरीश गौर, रेखा गौर, बबली कन्हैया गौर, लक्ष्मी गौर, निर्मला शिवप्रसाद गौर, आशा लल्लू गौर, शारदा गौर आदि उपस्थित थे। भगवान महावीर जन्म कल्याणक महोत्सव के उपलक्ष्य में जीवदया कार्य हेतु रहाटे कॉलोनी स्थित उज्ज्वल गोरक्षण में गोमाता को गुड़ एवं चारा खिलाया गया। भाजपा जैन प्रकोष्ठ महाराष्ट्र के सरचिटणीस एवं महावीर यूथ क्लब के केंद्रीय सचिव प्रशांत मानेकर जैन के नेतृत्व में जीवदया पर जानकारी दी गई। भाजपा जैन प्रकोष्ठ महाराष्ट्र के अध्यक्ष संदीप भंडारी के मार्गदर्शन में तथा विनोद कोठारी, श्रुति प्रणव मेहता के संयोजन में पूरे महाराष्ट्र में भगवान महावीर जन्म कल्याणक के उपलक्ष्य में अनेक कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। इस अवसर पर भाजपा नागपुर शहर जिला जैन प्रमुख एवं श्री दिगंबर जैन महासमिति महाराष्ट्र के अध्यक्ष सुनील जैन पिंडारी, सह प्रमुख एवं श्री अजितनाथ दिगंबर जैन मंदिर बड़कत चौक के पूर्व अध्यक्ष कमल बज, महावीर यूथ क्लब के केंद्रीय अध्यक्ष एवं भाजपा एनजीओ विंग के उपाध्यक्ष दिनेश सावलकर, पंकज बोहरा, बंटी जैन, श्रीकांत तुपकर, मनोज मांडवगड़े, प्रदीप सवाने, दीपक जैन, मनुकांत गड़ेकर, प्रदीप तुपकर, विशाल मानेकर, सिद्धांत नखाते, गौरव शाहकार, जितेंद्र गड़ेकर, नितिन पलसापुरे, दर्शन जांभुरे, नितिन सावलकर, परेश डाखोरे, देवेंद्र आगरेकर, अनूप गिल्लरकर, मंगेश सावलकर आदि जैन समाज के प्रमुख गणमान्य व्यक्ति उपस्थित थे। श्री जैन सेवा मंडल NAGPUR द्वारा भगवान महावीर के 2621वें जन्म कल्याणक महोत्सव पर कविवर्य सुरेश भट्ट सभागार में कोठारी ज्वेलर्स अहिंसा अवार्ड का वितरण हुआ। कार्यक्रम में प्रमुख वक्ता संजय रगटाटे, मनपा उपायुक्त निर्भय जैन, डॉक्टर सिद्धार्थ जैन, सुरेश कुमार कोठारी, प्रदीप कोठारी, महेंद्र कटारिया, जैन सेवा मंडल के अध्यक्ष दिलीप गांधी, निखिल कुसुमगर, पीयूष शाह, संजय नखाते उपस्थित थे। अतिथियों के हाथों दीप प्रज्वलन हुआ। टीनी मिनी पाठशाला के बच्चों द्वारा नवकार वंदना से कार्यक्रम का शुभारंभ हुआ। दिलीप गांधी, प्रदीप कोठारी, संजय रगटाटे, निर्भय जैन ने अपने अपने विचार व्यक्त किए। अवार्ड के बारे में जानकारी निखिल कुसुमकर ने दी। श्री जैन सेवा मंडल को अपनी निस्वार्थ सेवा देने वाले किशोर मधुकर राव बेलसरे को जीवन गौरव पुरस्कार देकर सम्मानित किया गया। मरणोपरांत विशेष सम्मान किरण कुमार धोपाड़े को दिया गया। उनके परिजन पत्नी सविता धोपाड़े को सम्मानित किया गया। धार्मिक श्राविक पुरस्कार योगेंद्र जैन महिमवाल, धार्मिक श्राविका पुरस्कार पद्मावती भीमराज कोटेचा, समाज सेवा के लिए अवार्ड सचिन कोठारी, धार्मिक लिटिल मास्टर अवार्ड कियान हार्दिक दोषी, गुणवंत युवा अवार्ड उमरेड के मोनिश महेंद्र अट्ठरकर, गुणवंत व्यक्तित्व अवार्ड शुभांगी नितिन लांबाड़े, साधु संत विहार अवार्ड किशोर बोथरा, समर्पित जैन अवार्ड सुदर्शन टोपरे, विशेष सम्मान न्यूरो सर्जन डॉक्टर नीलेश अग्रवाल को सम्मानित किया गया। श्री टेकड़ी रोड हनुमान मंदिर समिति गवलीपुरा सीताबर्डी की ओर से श्री हनुमान जन्म महोत्सव के उपलक्ष्य पर आज भव्य महाप्रसाद का आयोजन किया गया है। इसकी तैयारियां जोर शोर से पिछले कई दिनों से चल रही थी। भक्ति कार्यक्रमों की श्रृंखला में शनिवार को श्री हनुमान जन्म महोत्सव पर महाभिषेक महाआरती होगी। इसके पश्चात सभी भक्तों के लिए भव्य महाप्रसाद होगा। सभी पुरुष व महिला भक्तों के लिए अलग अलग महाप्रसाद ग्रहण करने की व्यवस्था की गई है। पिछले दो साल से कोविड 19 महामारी के चलते महाप्रसाद का वितरण नहीं हो पाया। इस महाप्रसाद कार्यक्रम का भक्तों को साल भर इंतजार रहता है और बड़ी संख्या में यहाँ भक्त महाप्रसाद ग्रहण करने दूर दूर से आते हैं। कार्यक्रमों के सफलतार्थ श्री हनुमान मंदिर समिति के सभी कार्यकर्ता भक्त प्रयासरत है। सभी से मास्क पहनकर आने का अनुरोध मंदिर कमेटी की ओर से किया गया है। शहर की जनसंख्या के आधार पर भले ही पर्याप्त जलापूर्ति हो रही हो, लेकिन इसके बावजूद कई हिस्सों में जल संकट होने की शिकायत लगातार मिल रही है। आवश्यकता अनुसार जलापूर्ति होने के बाद भी आ रही शिकायतों को देखते हुए मनपा और ओसीडब्ल्यू ने टिल्लू पंप से पानी खींचने वालों के खिलाफ अभियान शुरू किया है। एक ही दिन में विभाग ने 28 टिल्लू पंप जब्त किए।
जल संकट को लेकर लगातार शिकायतें आने के बाद प्रत्येक जोन में टीमों को लगाकर जांच की गई, जिसमें कुछ हिस्सों में टिल्लू पंप लगाए जाने के कारण उस परिसर की जलापूर्ति बाधित होने का खुलासा हुआ। इसके बाद मनपा और ओसीडब्ल्यू ने कार्रवाई का अभियान शुरू किया। मनपा की ओर से बताया गया कि गर्मी के दिनों में लोगों को अधिक पानी की जरूरत होती है, जिसके अनुसार जलापूर्ति बढ़ाई जाती है। इसके बावजूद कुछ लोग अनाधिकृत रूप से टिल्लू पंप लगाकर अतिरिक्त पानी खींचते हैं, जिससे पड़ोसी को पानी नहीं मिल पाता है। अब मनपा के सभी 10 जोन में इस अभियान को जारी रखा जाएगा, जिसमें बूस्टर पंप का उपयोग करते पकड़े जाने पर विधि के अनुसार जुर्माना और कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
श्री संकट मोचन मंदिर चैरिटेबल ट्रस्ट के तत्वावधान में श्री संकट मोचन हनुमान मंदिर भंडारा रोड NAGPUR में आज हनुमान जन्मोत्सव 2022 प्रतिवर्षानुसार हर्षोल्लास से मनाया जा रहा है। ट्रस्ट के सचिव सत्यनारायण लोया ने बताया कि शुक्रवार और शनिवार को अखंड हनुमान चालीसा पाठ भक्तों द्वारा किया जाएगा। आज शाम पाँच बजे से महाअभिषेक, आरती और स्तुति, साथ ही महाप्रसाद वितरण यजमान श्री अजितमल कोठारी परिवार द्वारा होगा। इसके बाद शाम सात बजे पूर्व NAGPUR से प्रथम बार मनोकामना ध्वज यात्रा का प्रारंभ यजमान अनंत राय अग्रवाल परिवार की प्रमुख उपस्थिति में होगा, जो कि नगर भ्रमण करके वापस मंदिर पहुंचेगी। संपूर्ण मंदिर को सुंदर सुगंधित फूलों से सजाया जा रहा है, जिसके यजमान भरत गोपाल तेलमासरे परिवार है। पूजन का भव्य आयोजन यजमान अशोक बाबू गोयल परिवार द्वारा किया जाएगा। साथ ही में संगीतमय सुंदरकांड पाठ का आयोजन यजमान विनोदी कल्याण सत्रा एवं परिवार द्वारा किया जा रहा है। शाम को संगीतमय भजन संध्या का आयोजन हनुमान चालीसा समिति द्वारा किया जा रहा है। ट्रस्ट के अध्यक्ष शिवकिशन अग्रवाल साथ ही संपूर्ण महोत्सव के प्रमुख यजमान ने सभी भक्तों से इस महोत्सव में सहपरिवार उपस्थित रहकर प्रभु की कृपा पात्र बनने की अपील की है। महाराष्ट्र के ऊर्जा मंत्री नितिन राउत ने शुक्रवार को कहा कि राज्य में बिजली कटौती की वजह कोविड 19 पाबंदियों में ढील के बाद बिजली की बढ़ी मांग है। राउत ने संवाददाताओं से बातचीत में कोयले की आपूर्ति और मालगाड़ियों के कथित कुप्रबंधन के लिए केंद्र को जिम्मेदार ठहराते हुए दावा किया कि राज्य के पास केवल छह दिनों के लिए कोयले का भंडार रह गया है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार बिजली उत्पादन के लिए कोयले की आपूर्ति में अंतर को पाटने के लिए काम कर रही है ताकि बिजली कटौती से बचा जा सके। इससे पहले केंद्रीय मंत्री राव साहेब दानवे ने आरोप लगाया था कि महाराष्ट्र सरकार की योजना की कमी की वजह से कोयले की कमी हुई है, जिसका नतीजा है कि राज्य में बिजली की किल्लत हो रही है। राउत ने कहा कि कोयले की कमी केवल महाराष्ट्र में ही नहीं है बल्कि पूरे भारत में है और दावा किया है कि केंद्रीय ऊर्जा मंत्री ने सभी राज्यों के ऊर्जा मंत्रियों से इस पर चर्चा की थी और उनसे कोयला आयात करने को कहा था। उन्होंने कहा, पूरे देश में कोविड 19 महामारी में कमी आने के बाद बिजली की मांग में कई गुना बढ़ोतरी हुई है।
गर्मी का मौसम शुरू होने और कोरोना आंकड़े नियंत्रित होने के बाद जनजीवन फिर से पहले की तरह शुरू हो गई है। इससे न केवल राज्य बल्कि पूरे देश में बिजली की मांग बढ़ गई है। साथ ही कोयले की कमी और गैस की अपर्याप्त आपूर्ति तथा अन्य कारणों से मांग के अनुरूप बिजली की उत्पादन नहीं हो पा रही है। इससे लोड शेडिंग का खतरा मंडरा रहा है, लेकिन अन्य राज्य की तुलना में महाराष्ट्र में स्थिति नियंत्रण में है। तत्काल प्रयासों के कारण अधिशेष बिजली की उपलब्धता के बावजूद बिजली की आपूर्ति मांग के अनुसार कम है और वर्तमान में कुछ क्षेत्रों में आवश्यकता के अनुसार लोड का संचालन किया जाना है। हालांकि कृषि उपभोक्ताओं को लोड शेडिंग से बाहर रखा गया है। राज्य के ऊर्जा मंत्री एवं जिले के पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने कहा कि कृषि क्षेत्र के उपभोक्ताओं को बिजली की आपूर्ति नियमित आधार पर दिन में आठ घंटे और रात में आठ घंटे बिना किसी कटौती के प्रदान की जाएगी। इसी बीच कैबिनेट बैठक के निर्णय के अनुसार महावितरण ने टाटा की कोस्टल गुजरात पावर लिमिटेड से बिजली खरीदने की प्रक्रिया पूरी कर ली है और पिछले तीन दिनों से 760 मेगावाट की अतिरिक्त राहत प्राप्त की गई है। भगवान परशुराम के मंदिर भारत भर में है, अपितु उनकी जानकारी समाज को न होने के अभाव में ब्राह्मण समाज के देवगुरु के इन स्थलों के बारे में आम नागरिक अनभिज्ञ ही है। इस अनभिज्ञता को दूर करने के उद्देश्य से भगवान परशुराम के मंदिरों की खोज एवं उन्हें सूचीबद्ध कर उसे एक ग्रंथ के रूप में प्रकाशित करने का प्रयास किया गया है। भगवान परशुराम से जुड़े क्षेत्रों की संपूर्ण जानकारी से परिपूर्ण ग्रंथ खोज का लोकार्पण 24 अप्रैल को किया जा रहा है। यह कार्यक्रम कवि कुलगुरु कालिदास संस्कृत विश्वविद्यालय रामटेक में राजस्थानी ब्रह्म समाज नागपुर तथा विप्र फाउंडेशन विदर्भ इकाई के संयुक्त तत्वावधान में आयोजित किया गया है। इस ग्रंथ का लोकार्पण कवि कुलगुरु कालिदास संस्कृत विश्वविद्यालय रामटेक के कुलपति आचार्य डॉक्टर मधुसूदन पन्ना की अध्यक्षता में मुख्य अतिथि विप्र फाउंडेशन विदर्भ अध्यक्ष डॉक्टर महेंद्र कुमार शर्मा तथा विशेष अतिथि परशुराम सर्वभाषीय ब्राह्मण संघ के संस्थापक त्रिलोकीनाथ सिद्धरा, पालीवाल सेवा मंडल के पूर्व अध्यक्ष संजय पालीवाल की प्रमुख उपस्थिति में श्रीमंत बाबूराव धनवटे सभागार वोकहार्ट हॉस्पिटल परिसर शंकर नगर नागपुर में 24 अप्रैल को शाम छह बजे किया जाएगा। कार्यक्रम में प्रसिद्ध साहित्यकार डॉक्टर भारती सुदामे प्रमुख वक्ता रहेगी। इस ग्रंथ के प्रकाशक भगवान श्री परशुराम प्रेमी संघ पुणे के अनिल गोविंद है। श्री श्याम साप्ताहिक कार्यक्रम का आयोजन 17 से 24 अप्रैल तक शहर में प्रतिदिन अलग अलग स्थानों पर होगा, जिसमें देश भर से प्रसिद्ध भजन गायक श्याम बाबा के भजनों की गंगा बहाएंगे। बाबा के दरबार को भव्य बनाने के लिए कोलकाता से कारीगर भी बुलाए जा रहे हैं, जो कोलकाता के फूलों से श्रृंगार करेंगे। छप्पन भोग और शाम रसोई होगी, अखंड जोत भी प्रज्वलित होगी। शहर में पिछले चौदह वर्षों से लगातार ये आयोजन किया जा रहा है। श्री श्याम साप्ताहिकी में भजन प्रवाहक संजय मित्तल कलकत्ता, सरदार रोमी सिंह खलीलाबाद, संजय पारिक जयपुर, शीतल पांडे दिल्ली, प्रवेश शर्मा बीकानेर, रितेश मानेचा नैनीताल अपने भजनों से रिझाएंगे। खाटू श्याम जी के मंदिर के सेवक नरेंद्र सिंह चौहान के सानिध्य में श्री श्याम साप्ताहिकी की पूर्णाहुति 24 अप्रैल को श्री गीता मंदिर कॉटन मार्केट में होगी। कार्यक्रम सुबह साढ़े नौ से रात तक चलेगा। श्री श्याम साप्ताहिकी की शुरुआत 17 अप्रैल को रात आठ बजे से होगी।
विश्वरत्न डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर ने कहा था कि शिक्षा बाघिन के दूध की तरह है। उसका जीवंत उदाहरण एकीकृत आदिवासी विकास परियोजना की आश्रम शालाएं है। शिक्षा के कारण जीवन में परिवर्तन आता है, ये इन आश्रम शालाओं ने सिद्ध कर दिखाया। भविष्य में डिजिटल क्रांति सफल होने के लिए इस विभाग का टैब वितरण कार्यक्रम अत्यंत नावीन्यपूर्ण है। इस पहल के परिणाम भविष्य में देखने को मिलेंगे, ये आशावाद ऊर्जा मंत्री और जिले के पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने व्यक्त किए। वे नागपुर संभाग के एकात्मिक आदिवासी विकास प्रकल्प कार्यालय के माध्यम से रवि भवन में आयोजित टैब वितरण कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। मंच पर जिलाधिकारी आर विमला, आदिवासी विकास परिषद नई दिल्ली के अध्यक्ष दिनेश सेराम, परियोजना अधिकारी अशोक वाहने आदि उपस्थित थे। महाराष्ट्र प्रदेश युवा कांग्रेस के नवनियुक्त अध्यक्ष कुणाल राउत ने शहर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में जानकारी देते हुए बताया कि समाज और मीडिया के सामने महाराष्ट्र प्रदेश युवा कांग्रेस के पक्ष को प्रभावी ढंग से पेश करने के लिए प्रवक्ताओं का चयन करने का फैसला किया गया है। सांसद राहुल गांधी, भारतीय युवा कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रभारी कृष्णा अल्लावरू और युवा कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्रीनिवास बीवी के नेतृत्व में ये उपक्रम चलाए जाने की जानकारी कुणाल राउत ने दी। उन्होंने बताया कि युवा कांग्रेस द्वारा राष्ट्रीय स्तर पर यंग इंडिया के बोल अभियान चलाया जा रहा है, जिसके माध्यम से तालुका स्तर पर प्रतियोगिताएं आयोजित करके सर्वश्रेष्ठ पांच प्रतियोगियों को कांग्रेस के जिला प्रवक्ता के रूप में नियुक्त किया जाएगा। उन्होंने कहा कि इस तरह राज्य और राष्ट्रीय प्रवक्ताओं का चयन किया जाएगा और इसके लिए निष्पक्ष जजों की नियुक्ति की जाएगी। इस अवसर पर महाराष्ट्र प्रभारी जयेश गुरनानी, प्रभारी विजय सिंह राजू, राष्ट्रीय सचिव बंटी शेलके, राज्य महासचिव श्रीनिवास नल्लमवार, प्रदेश प्रवक्ता संदेश झाड़े, विनय जाधव, जिला अध्यक्ष मिथिलेश कन्हेरे, शहर अध्यक्ष तौसीफ खान उपस्थित थे। सोना चांदी ऑल कमेटी NAGPUR सराफा एसोसिएशन की त्रैवार्षिक आम सभा खंडेलवाल भवन फूल ओली इतवारी में संपन्न हुई। इसमें संस्था की 2022 से 2025 के लिए कार्यकारिणी मंडल का चुनाव संपन्न हुआ। कोविड 19 वैश्विक महामारी के कारण संस्था की आम सभा तीन बार स्थगित करनी पड़ी। चुनाव प्रक्रिया सुचारू रूप से संपन्न कराने के लिए वरिष्ठ सदस्य दीपक कुमार जवेरी की चुनाव अधिकारी के रूप में नियुक्ति की गई। इस सभा में जिन पदाधिकारियों को निर्विरोध निर्वाचित किया गया उनमें अध्यक्ष पुरुषोत्तम कावले, राजेश काटकोरिया एवं जयंत शाह उपाध्यक्ष, राजेश रोकड़े सचिव, अंशुल हरडे सह सचिव, राजेश शाह राज कोषाध्यक्ष चुने गए हैं। कार्यकारिणी सदस्यों में दत्तराज सावरकर, शैलेश पारेख, अनूप उदापुरे, विशाल रोकड़े, राहुल आसरे, हिमांशु अरमरकर, दिलीप मोड़, अभिषेक अग्रवाल, अनिल धर्मठोक, अभय कोठारी, किशोर सिद्धपारा चुने गए हैं। नवनिर्वाचित और निवर्तमान पदाधिकारियों ने चुनाव अधिकारी का आभार जताया। संस्था के सदस्यों ने अपने विचारों का आदान प्रदान किया। नवनिर्वाचित सचिव राजेश रोकड़े ने सभी का आभार माना। मंडल रेल प्रबंधक मध्य रेल ने 2 अप्रैल से 15 अप्रैल तक अजनी प्ले ग्राउंड NAGPUR में 26वें मंडल रेल प्रबंधक चैलेंज कप का आयोजन किया।
इस टूर्नामेंट में कुल 11 टीमों ने भाग लिया। फाइनल मैच टीआरओ और मैकेनिकल विभाग के बीच खेला गया। यांत्रिक विभाग ने टॉस जीतकर फील्डिंग करने का निर्णय लिया। टीआरओ टीम का स्कोर 20 ओवर में 10 विकेट गंवाकर 125 रन तक पहुंचा। वहीं दूसरी ओर मैकेनिकल टीम 18.2 ओवर में 105 रन बनाकर ऑल आउट हो गई। टीआरओ टीम ने फाइनल मैच जीता और डीआरएम चैलेंज क्रिकेट कप जीता। समापन समारोह शुक्रवार शाम छह बजे अजनी खेल मैदान में हुआ। प्रथम और द्वितीय पुरस्कार सीआरडब्ल्यूडब्ल्यूओ द्वारा प्रायोजित किए गए थे। मंडल रेल प्रबंधक ऋचा खरे ने पुरस्कार वितरित किए। इस अवसर पर अपर मंडल रेल प्रबंधक जय सिंह एवं मंडल खेल अधिकारी एवं वरिष्ठ मंडल वाणिज्य प्रबंधक कृष्णनाथ पाटिल सहित सभी शाखाओं के अधिकारीगण उपस्थित थे। ट्रैफिक पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर 2648 वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर नौ लाख तीस हजार रुपए का जुर्माना वसूला। इसी तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत नौ मामलों में नौ आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे उन्नीस हजार सात सौ दस रुपए का सामान जब्त किया गया। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत दो मामलों में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे चौबीस हजार रुपए का जुर्माना वसूला गया। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से नागपुर सिटी पुलिस द्वारा किए गए। ट्रैफिक विभाग ने आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें।
तो NAGPUR_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।